Hi guys, I am dear Successful Patel and welcome back to our YouTube channel Pharmacure. आज हम इस वीडियो में जानेंगे बीटा मेथासन टैबलेट्स के बारे में। आपने बीटा सेफ या बीटनी सोलोन आपने नाम मार्केट में सुना होगा, यह एक क्योंकि फेमस ब्रांड होते हैं। तो आज हम जानेंगे बीटा सेफ, बेटनीसोलोन या बीटा मेथासन टैबलेट्स के बारे में संपूर्ण तरीके से जानेंगे। बीटा मेथासन टैबलेट किस कैटेगरी की टैबलेट होते हैं, क्या क्या इससे इसके मुख्य यूजेस होते हैं और किन किन रोगों में यह दवा दी जाती है, इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं, किस प्रकार से वर्क करती है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, वीडियो काफी नॉलेजेबल और इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो हम बीटामेथासन टैबलेट्स के बारे में थोड़ा सा बेसिक जान लेते हैं। बेसिक में हम सबसे पहले बात करें तो यह एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिसिन है, मींस आपको इसे लेने के लिए प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत पड़ेगी, डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत पड़ेगी। आप बिना प्रिस्क्रिप्शन के किसी भी मेडिकल से यह दवा नहीं ले सकते हैं। सेकंड होता है इसकी कैटेगरी। कैटेगरी की यदि हम बात करें तो यह एक steroid कैटेगरी की दवा होती है या इम्यूनोसप्रेसेंट कैटेगरी की दवा होती है। यदि हम इसके डोसेस और स्ट्रेंथ की बात करें तो 0.5 mg डोज में यह मार्केट में अवेलेबल होती है। और यदि हम इसके डोसेस फॉर्म की बात करें तो तीन प्रकार के डोसेस फॉर्म में मार्केट में आती है। इंजेक्शन फॉर्म में भी आती है, टैबलेट फॉर्म में भी आती है और ड्रॉप के फॉर्म में भी यह मार्केट में आती है। फेमस ब्रांड की यदि हम बात करें तो बीटासेफ, बीटापार और बेटनीसोलोन नाम से मार्केट में यह दवा आपको इजीली मिल जाती है। यदि बेटनीसोलोन या किसी प्रकार का आपको ब्रांड नेम नाम पता नहीं है तो आप betamethasone chemical name, salt name बताकर भी आप इस दवा को परचेस कर सकते हैं। और यदि हम इसके मुख्य उपयोग की बात करें तो मुख्य रूप से यह दवा तीन प्रकार की बीमारियों में काम आती है, एक कैंसर, अस्थमा, दमा और एलर्जी। इन तीन बीमारियों में इसका मुख्य रूप से उपयोग किया जाता है, जो कि लाइफ सेविंग के रूप में उपयोग इसका किया जाता है। तो ये तो होगा इस दवा के बारे में थोड़ा सा बेसिक। अब हम फर्स्टली इसके दवा के बारे में बात करते हैं, इसके मुख्य उपयोग और अदर उपयोग के बारे में। तो सबसे पहले हम जानेंगे इसके मुख्य उपयोग। मुख्य उपयोग की यदि हम बात करें, जैसे कि हम पहले भी बता चुका हूं, इसके मुख्य उपयोग है दमा या अस्थमा। अस्थमा दमा एक ही होता है, और कैंसर और एलर्जी, किसी प्रकार की मेजर से मेजर एलर्जी हो उसमें यह बहुत अच्छी तरीके से काम कर जाता है। आपने अक्सर गांवों में देखा होगा जो आरएमपी डॉक्टर होते हैं, किसी भी प्रकार का कोई भी कॉम्बिनेशन जब वह वह पेशेंट को देते हैं तो उसमें बीटा सेफ, बीटा पार या बेटनीसोलोन जो बीटा मेथासन होता है जिसमें, वह दवा साथ में उस पेशेंट को जरूर देते हैं। क्योंकि मैं अभी बता रहा हूं इसका और और अदर यूजेस कौन-कौन से होते हैं, जिस वजह से आपको पता चल जाएगा कि वह जो आरएमपी डॉक्टर्स होते हैं, जो भी गांव के डॉक्टर्स होते हैं, वह हर प्रकार के पेशेंट को यह दवा साथ में कॉम्बिनेशन के रूप में क्यों देते हैं, क्योंकि यह दवा तो एक है, इसके उपयोग बहुत से अनेक हैं। तो इस दवा, इसलिए इस कारण से इस दवा को वह हर प्रकार के पेशेंट में साथ में कॉम्बिनेशन के फॉर्म में दे देते हैं। वैसे तो इसका मुख्य उपयोग तीन ही है, एलर्जी, दमा और कैंसर, इस प्रकार के उपयोग हैं। लेकिन इसके साथ साथ इसके बहुत से अनेक उपयोग हैं, जैसे कि चर्म रोग, गठिया बात, इन्फ्लामेशन, किस प्रकार का मेजर से मेजर इन्फ्लामेशन हो, या नेफ्रोटिक सिंड्रोम, खाज, खुजली, यह सब समझ लीजिए कि आपको कुछ ही समय में यह बहुत जल्दी ठीक होने लगता है। क्योंकि मेजर से मेजर यदि कोई डिसीज यदि ठीक नहीं हो रही है तो उसमें हम steroid दे देते हैं तो लगभग ठीक हो ही जाती है। इस कारण से आरएमपी जो डॉक्टर्स होते हैं इसको हर प्रकार के पेशेंट में देना पसंद करते हैं। यहाँ की यहाँ की और भी जो इसके उपयोग होते हैं, जैसे कि डर्मेटाइटिस, सोराइसिस, एक्जिमा, आंखों की सूजन, आंखों में इन्फ्लामेशन, आंखों की पलकों की सूजन, बॉडी में किसी प्रकार का मेजर से मेजर फंगल इन्फेक्शन हो, इन्फ्लामेशन हो, जिसमें क्या हो रहा है, हो सकता है खुजली हो रही हो, सोराइसिस, सोराइसिस भी एक प्रकार का फंगल इन्फेक्शन हो, एक्जिमा जो इन्फेक्शन होते हैं, ये इन्फ्लामेशन होते हैं, इनमें बहुत अच्छी तरीके से काम कर जाती है। एयर का इन्फेक्शन हो, नोज का इन्फेक्शन हो, कान का इन्फेक्शन हो या आंखों का इन्फेक्शन हो, सभी प्रकार के इन्फेक्शन में बहुत अच्छी तरीके से काम कर जाती है। यही कारण होता है कि जो आरएमपी डॉक्टर्स होते हैं वह हर प्रकार के पेशेंट में हो सकता है इनमें से कोई भी इन्फेक्शन हो, इनमें से कोई भी बीमारी हो, इनमें से कोई भी तकलीफ उस पेशेंट को हो, तो वह द, इस दवा से ठीक हो ही जाती है। तो वो पहले से ही इस दवा को दे देते हैं, चार से पाँच दिन या सात दिन के लिए इस दवा को देते हैं और वह पेशेंट पूरी तरीके से ठीक हो जाती है। तो आप समझ सकते हैं कि दवा एक है लेकिन इसके काम अनेक हैं, जिस वजह से हर जो डॉक्टर होता है, जो गांव का डॉक्टर, आरएमपी डॉक्टर होता है, इस दवा को साथ में कॉम्बिनेशन के फॉर्म में दे ही देता है हर प्रकार के पेशेंट को। अब हम बात करते हैं इस दवा के वार्निंग्स के बारे में। वार्निंग्स में यदि हम बात करें तो प्रेगनेंसी में यह दवा सेफ नहीं है, टोटली अनसेफ इन प्रेगनेंसी। यदि कोई लैक्टेटिंग वुमेन है, मीन स्तनपान कराने वाली यही महिला है, तो या तो ये आप रिक्वायर्ड डोज में दे रहे हैं तो सेफ है, अन्यथा अनसेफ है। मीन्स यदि आप जरूरत के हिसाब से दे रहे हैं तो ठीक है, अन्यथा यह पूरी तरीके से अनसेफ है। तो प्रेगनेंसी हो या स्तनपान कराने वाली में हो, दोनों में ही अनसेफ रहेगी। यदि कोई लिवर डिसीज वाला पेशेंट है, किडनी डिसीज वाला पेशेंट है और हार्ट डिसीज वाला पेशेंट, तो हम ऐसे पेशेंट को उपयोग नहीं कर सकते। वैसे तो यदि हम देखें तो इसमें जो भी, इसमें जो आ, समझ लीजिए कि इसके जो एविडेंस है, एविडेंस बेस्ड पर यदि हम बात करें तो लिवर, किडनी और हार्ट पर यह बहुत ही कम साइड इफेक्ट दिखाती है, बहुत कम साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। लेकिन यदि हम रिक्वायर्ड डोज में उपयोग करते हैं तो ठीक है, यदि रिक्वायर्ड डोज में उपयोग नहीं करते हैं तो वह इस पर भी आप साइड इफेक्ट दिखा सकती है। तो लिवर डिसीज, हार्ट डिसीज या किडनी डिसीज का पेशेंट हो तो उसमें एक रिक्वायर्ड डोज में उपयोग करें, इससे ज़्यादा उपयोग ना करें। वैसे तो यह दवा बोन्स, जॉइंट्स या गठिया जैसे रोगों में उपयोग की जाती है ठीक करने के लिए, लेकिन यदि आप लगातार इसका ज़्यादा उपयोग करते हो तो यह एबनॉर्मल बोन बोन ग्रोथ करती है और बोन्स धीरे धीरे डैमेज करने लगते हैं, क्योंकि जो आपका बोन्स का जो कैल्शियम होता है वह धीरे धीरे डिक्रीज होने लगता है और आपकी जो बोन्स की जो समस्या है वह लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकती है, आपकी पूरे जीवन भर वह समस्या चल सकती है। मीन्स आपकी यह समस्या और भी बढ़ सकती है। अब हम बात करते हैं इसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस या सावधानी के बारे में। सावधानी में सबसे पहले यदि हम बात करें तो कोई टीबी वाला पेशेंट हो या शुगर वाला पेशेंट हो तो इन दोनों पेशेंट को तो हम बिल्कुल भी इस दवा को नहीं दे सकते हैं। थर्ड होता है, क्योंकि क्या होता है, शुगर जो वाला जो पेशेंट होता है उसका शुगर लेवल और भी बढ़ जाएगा, क्योंकि यह एक steroid दवा होती है। क्योंकि यदि कोई भी steroid दवा होगी तो उसका शुगर लेवल बढ़ेगा ही बढ़ेगा, क्योंकि कोई भी किसी प्रकार की steroid दवा हो वह शुगर लेवल को इंक्रीज करती है। तो शुगर और टीबी वाले पेशेंट को हम इस दवा को नहीं दे सकते हैं। नेक्स्ट होता है, यदि किसी पेशेंट को इस दवा से एलर्जी हो रही है तो ऐसे पेशेंट को भी हम यह दवा बिल्कुल भी नहीं दे सकते हैं। इसके साथ ही लिवर रोग, किडनी रोग, हार्ट रोग और अन्य प्रकार के जैसे किसी भी प्रकार का कोई संक्रमण हुआ हो और इससे वह संक्रमण और बढ़ रहा हो तो हम ऐसे पेशेंट को भी यह दवा बिल्कुल भी नहीं दे सकते हैं। आँखों में क्रोन रोग, मोतियाबिंद या कोई डिप्रेशन वाला पेशेंट हो तो ऐसे पेशेंट में भी हम इस दवा का उपयोग बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। साइड इफेक्ट में बहुत ही खतरनाक साइड इफेक्ट होते हैं, लेकिन हम साइड खतरनाक साइड इफेक्ट में बात करें तो सबसे खतरनाक जो साइड इफेक्ट होता है वह होता है एबनॉर्मल बोन ग्रोथ या बोन्स डैमेज। क्या होता है, जब भी आप इस दवा का उपयोग बोन्स को, जॉइंट्स को ठीक करने के लिए करते हैं, कई बार क्या होता है आपकी बोन्स और जॉइंट्स डैमेज होने लगती हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो आप उस पेन को, इन्फ्लामेशन को कम करने के लिए, कई बार जॉइंट्स में जो घुटने होते हैं, घुटनों में इन्फ्लामेशन हो जाता है, जॉइंट में इन्फ्लामेशन हो जाता है, तो उसको ठीक करने के लिए, या गठिया हो जाता है, अर्थराइटिस हो जाता है, उसको ठीक करने के लिए कॉम्बिनेशन के फॉर्म में इसको भी साथ में देते हैं। लेकिन यदि आप लगातार ज़्यादा समय तक इसका उपयोग करते हो तो बोन्स ग्रोथ, एबनॉर्मल ग्रोथ हो जाती है और जो हड्डियों का जो कैल्शियम होता है, बोन्स का जो कैल्शियम होता है वह घटने लगता है और बोन्स डैमेज होने लगती हैं। और यदि आपका यह प्रॉब्लम यदि थोड़े समय के लिए भी रही हो तो वह लाइफ थ्रेटनिंग प्रॉब्लम बन जाती है और पूरे जीवन भर यह समस्या आपको चल सकती है और धीरे धीरे आपकी जो बोन्स हो जाए पूरी तरीके से डैमेज हो जाती है। यह इसका बहुत ही खतरनाक साइड इफेक्ट होता है। नेक्स्ट होता है अपसेट स्टोमक। यह स्टोमक को पूरी तरीके से खराब कर देती है, पेट खराब कर देती है, जिससे आपका वॉमिटिंग हो सकती है, आपके हो सकता है आपको मेटाबॉलिक डिसऑर्डर हो जाए, तो यह सब स्टोमक अपसेट के कारण हो सकते हैं। तो ये कुछ इस दवा के साइड इफेक्ट होते हैं। अब हम बात करते हैं इसके डोसेज और स्ट्रेंथ के बारे में, यह कितनी मात्रा में और कितने समय तक लेनी चाहिए। यदि हम इसकी स्ट्रेंथ और डोसेज की बात करें तो मार्केट में ज़्यादातर यह 0.5 mg tablet ही आती है। तो आप यदि हम इसके किसी एडल्ट में यदि इसकी बात करें तो दिन में दो बार ले सकते हैं, 0.5 mg हम दिन में दो बार ले सकते हैं और सात दिन तक ले सकते हैं। यदि इसकी ज़रूरत के हिसाब से यदि इससे ज़्यादा भी बढ़ाया जा सकता है, मीन सात से पंद्रह भी कर सकते हैं, लेकिन दिन में दो बार हम इस दवा को किसी एडल्ट में दे सकते हैं, खाने के बाद देना होगा। सो आई होप कि आप बीटामीथासन टैबलेट्स के बारे में संपूर्ण तरीके से समझ चुके होंगे, किस कैटेगरी की दवा होती है, किस प्रकार से उपयोग की जाती है, किन किन बीमारियों में उपयोग करना चाहिए, किन बीमारियों में उपयोग नहीं करना चाहिए, किस प्रकार से इसके साइड इफेक्ट होते हैं और आरएमपी जो डॉक्टर होते हैं वह इस दवा को ज़्यादातर उपयोग क्यों करते हैं और इस दवा को क्यों एक दवा को अनेक कामों के लिए उपयोग किया जाता है। आप अच्छी तरीके से पूरी तरीके से समझ चुके होंगे और आपको यह वीडियो काफ़ी अच्छा भी लगा होगा। तो यह वीडियो आपको यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो मिलते हैं ऐसे ही किसी नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, वंदे मातरम। देखते रहिए Pharmacure.